एक फ़िक्रा बोला जाता है कि blood is not thicker than the mental health, जिसका मतलब ये है कि आपके जो ब्लड रिलेशंस होते हैं या आपका जो अपना खून होता है ना, आपके जो अपने होते हैं, वो इतने भी ज़्यादा अहम नहीं होते कि वो आपकी mental health का बेड़ा गर्क करके रखते हैं। उनकी वजह से आप ज़हनी मरीज़ हो जाएं, लेकिन फिर भी फिर भी you call them your loved ones, और आप एक इमोशनल ब्लैकमेलिंग के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं कि ये मेरे अपने हैं, और इसी वजह से आप उनको कुछ कहते भी नहीं हैं क्योंकि वो आपके अपने होते हैं। अभी जो मैंने एक फ़्रेज़ बोला है ना, इस फ़्रेज़ को लोग चालीस चालीस साल या पचास पचास साल की उम्र में जाके इसको समझते हैं। उनको तब समझ आती है कि Toxic रिलेशन जो होता है ना, वो किसी सूरत भी आपके लिए सूटेबल नहीं होता, आपके लिए फेवरेबल नहीं होता, चाहे Toxic आपके पेरेंट्स हों, चाहे आपके सिबलिंग्स में से कोई Toxic हो, चाहे आपका पार्टनर Toxic हो, या चाहे आपका कोई दोस्त, कोलीग या बॉस जो है वो Toxic है। You need to simply you need to cut out toxic people from your family, even from your life. अब ये Toxic बंदा आपको कहीं भी नज़र आ जाएगा ना, आपको इससे जान छुड़वानी है, इसके अलावा आपके पास कोई हल दूसरा होता ही नहीं है। अब जो लोग, दो तरह के लोग पाए जाते हैं हमारी सोसाइटी में, एक वो हैं जिनका ये मानना होता है कि भाई Toxic है, जैसा भी है, मेरी माँ है, मेरा बाप है, मेरा भाई है, मेरी बहन है या मेरा पार्टनर है, मैं मेरी उससे कोई ना कोई एसोसिएशन है और मैं उसको नहीं छोड़ सकता या मैं उसको नहीं छोड़ सकती, बेशक वो Toxic है, I am willing to sacrifice my mental health, मैं अपना जो है वो दिमाग, अपना जहन, अपनी खुशियाँ, अपना सुकून, I am willing to sacrifice all of them. क्यों? क्योंकि मुझे उससे इतनी मोहब्बत है और मैं इतना उससे प्यार करता हूँ या करती हूँ कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक ये कैटेगरी होती है, हमेशा याद रखें। दूसरी ये कैटेगरी होती है जिनको ये एहसास हो जाता है कि यार, वो जो मैंने शुरू में एक फ़िक्रा बोला कि blood is not thicker than the mental health, कि ये खून जो है ना वो इतना भी अहम नहीं होता, अपने इतने भी अहम नहीं होते कि वो कॉन्स्टेंटली आपकी ज़ात का, आपकी पर्सनालिटी का डैमेज कर रहे हों, आपके ज़हनी मरीज़ होने की वजह बन रहे हों, आपकी खुशियाँ और आपका जो सुकून है वो आपसे छीन रहे हों, और आपको एक ज़हनी मरीज़ यानी मेंटल कंडीशनिंग आपकी इस तरह से कर दें कि आपको समझ ही ना आए लाइफ में आपने करना क्या है, और आपको एक ऐसी स्टेज या ऐसी फेज़ के ऊपर ले जाएं ये लोग कि जहाँ पे आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं रहता सिवाय इनके साथ रहने का। दूसरे वो इस कैटेगरी के लोग होते हैं जो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं और वो इनको कट ऑफ कर देते हैं कि मुझे इनके साथ नहीं रहना। लेकिन ये भी वो लोग होते हैं जो बड़ी देर से जाके चीज़ें समझते हैं। अब मैं ऐसा क्यों कहता हूँ कि आपका नॉर्मल रहना क्यों ज़रूरी है? Whether you're a wife, whether you're a husband, आप एक बेटे हैं, आप एक बाप हैं, आप एक शौहर हैं, या आप you know एक बहन हैं, आपके लिए ये इतना ज़रूरी है कि आपका जो ज़हनी सुकून है वो किसी को भी कंप्रोमाइज़ करने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। उसकी वजह ये है कि जब आप मेंटली you know normal होते हैं ना, तो आपके रिश्ते भी ठीक होंगे। जब तक आप मेंटली स्टेबल नहीं होंगे आपके रिश्ते भी ठीक नहीं होंगे। जब तक आप मेंटली स्टेबल नहीं होंगे आपके फाइनेंशियल्स को आप मैनेज नहीं कर पाएंगे। जब तक आप मेंटली स्टेबल नहीं होंगे आप अपने बच्चों की अच्छी तरबियत नहीं कर पाएंगे, आप आगे लाइफ के अंदर परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, आप रिश्ता निभा नहीं पाएंगे, आप किसी से अच्छे तरीके से डील ही कर नहीं पाएंगे। आपने देखे हैं अक्सर ऐसे लोग आपने देखे होंगे अपनी लाइफ में जो जिनके तोते उड़े रहते हैं और वो हमेशा मतलब किसी न किसी बेचैनी का शिकार होते हैं, उनकी ज़िंदगी में ठहराव होता ही नहीं है। It's not because कि उनके अंदर कैपेसिटीज़ या कैपेबिलिटीज़ नहीं होती हैं, it is because कि वो कहीं ना कहीं एक Toxic एनवायरनमेंट में रह रहे होते हैं। और मैं आपको नहीं बता सकता हूँ, I know some people, मैं पर्सनली I know them, ऐसी ऐसी family को मैं जानता हूँ कि अगर आप उनकी अचीवमेंट्स पे बात करें, अगर आप उनके प्रोफेशनलिज्म के ऊपर बात करें, अगर आप उनके you know पैसा कमाने के ऊपर जाएं तो they they are top of in the world. वो ज़िंदगी में और पूरी दुनिया के टॉप लिस्ट जो है ना ऐसे लोगों की, वो उनमें शामिल है। उनका स्टैंडर्ड्स, उनका जो स्टेटस है और उनका जो इन्वायरमेंट है और जो उनका बैकग्राउंड है और फिर उनका जो नॉलेज है, आपको वो टॉप लेवल पे ये लोग नज़र आएंगे। लेकिन अगर आप उनके mental health की बात करें तो बिलीव मी, इन ये मिजरी मिजरेबल लाइफ गुजार रहे हैं। इनके पार्टनर या तो इनसे तंग हैं, या इनके माँ बाप इनसे तंग हैं, या ये अपने माँ बाप से तंग हैं, या इनकी लाइफ में कोई ना कोई ऐसा you know ऐसा Toxic एनवायरनमेंट बनाया हुआ है जिसकी वजह से ये तंग होते हैं और वो नॉर्मल नहीं होते। ये लोगों से बात करते हैं तो लोग लोगों को फ़ौरन पता चल जाता है यार something is wrong with this, you know इनके साथ कुछ ना कुछ गलत है, कुछ प्रॉब्लम है इनकी लाइफ में चल रहा है, क्योंकि भटके हुए रहते हैं, कोई होश नहीं होता, सिवाय इन चीज़ों के कोई काम ही नहीं होता उनको। तो खुदा के लिए अपनी mental health को डब्ल्यू एच ओ भी कह रहा है अब तो कि दुनिया में उतने लोग जो है वो शायद खुशी या सुकून एक्सपीरियंस नहीं कर रहे अब जितने लोग mental health का शिकार हैं, जिनको you know बीमारियां लग रही हैं ऐसी, जिनको एंग्जाइटी हो रही है, जिनको डिप्रेशन हो रहा है। और ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है ये कि इतनी दुनिया के अंदर इतनी दुनिया है और उसमें इतने सारे लोग हैं और उसके अंदर हाफ ऑफ the population ऐसी है who are suffering from anxiety and depression. और वो किस चीज़ की एंग्जाइटी है, किस चीज़ की डिप्रेशन है कि लाइफ में ऐसे डिसीजंस ले लिए हैं जिनको अंडू नहीं कर सकते, या फिर Toxic एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, या फिर कहीं ना कहीं फंस गए हैं और अब फ़ैसला नहीं ले सकते। तो खुदा के लिए इस चीज़ को समझने की कोशिश करें। मैं ये इसलिए कहता होता हूँ कि आपको नहीं पता कि इसके बाद में नताइज किस तरह के निकलते हैं और ये फिर आप ये नस्लों तक ये चीज़ जाती है। If you are a patient of depression, अगर आप डिप्रेशन के पेशेंट पेशेंट बन गए हैं ना, आपको एंग्जाइटी है, तो इसका मतलब है कि आप ये चीज़ें अपने बच्चों में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। वो पेरेंट्स, वो कपल्स जिनकी सारी उम्र लड़ाई झगड़े में गुजरती है, उनके बच्चे फिर ये चीज़ें अडॉप्ट कर लेते हैं और फिर बाद में you know नस्ल दर नस्ल ये चीज़ चलती जाती है।
तो इसीलिए खुदा के लिए आप इस चीज़ को थोड़ा ब्रॉडर वे के अंदर सोचें। जो लोग आपकी लाइफ में Toxic हैं उनको कट ऑफ करें। अगर कम से कम कोई डिसीजन आप नहीं ले सकते, मुझे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं कि जी हमारे बच्चे हैं, हम क्या करें, हम एक ऐसे स्टेज पे हैं लाइफ के कि जहाँ पे हम कोई डिसीजन नहीं ले सकते। तो कम अज़ कम फिर आपको अपनी mental health का ख्याल रखने के लिए उन लोगों से वॉक अवे करना है, अवॉइड करना है उन लोगों को। आप साथ रहें, कोई मसला नहीं है, लेकिन उन लोगों को अपनी mental health मज़ीद डैमेज करने का मौका ना दें। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कोई ना कोई अंडरस्टैंडिंग मिली होगी। लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें, रब आपके लिए आसानियाँ पैदा करेगा।